आप लोग का स्वागत है Gulf Idea में। दोस्तों, मैं आपको आज Qatar के बहुत ही अहम खबर आपको बताने जा रहा हूं। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो अभी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों, ये जो जो पहली अपडेट आ रही है दोस्तों Qatar से, इक्कीस हज़ार जो फिश है दोस्तों, मतलब दोस्तों मिनिस्ट्री ऑफ म्यूनिसिपैलिटी डिपार्टमेंट के तरफ से इक्कीस हज़ार मछली को रिलीज़ किया गया है और हर एक मछली का जो वज़न है बावन ग्राम का है। और उन्हें दोस्तों अभी कुछ दिन पहले इन मछलियों को समुंदर से समुंदर से दोस्तों इक्कीस हज़ार मछलियों को रख लिया गया था। लेकिन दोस्तों मिनिस्ट्री ऑफ म्यूनिसिपैलिटी की तरफ से ये ऑर्डर आया है कि जो भी मछली इक्कीस हज़ार मछली आपने रखी है उसे उसे दोबारा पानी में छोड़ दिया जाए। तो दोस्तों कल के दिन इक्कीस हज़ार मछलियों को छोड़ दिया गया है, जो कि हर एक मछली का वज़न है बावन ग्राम। और दोस्तों मैं सबसे बड़ी अभी अपडेट आपको बता रहा हूँ कि कि Qatar में पहली बार मिडिल ईस्ट और नॉर्थ अफ्रीका में Congress of the World Association की तरफ से 2022 में दोस्तों बहुत बड़ा एक होस्ट होने वाला है, बहुत बड़ा स्पोर्ट होने वाला है, जो कि Qatar यूनिवर्सिटी की तरफ से होस्ट किया जाएगा। और जो fourth edition of the Congress का जो जो होस्ट होने वाला है दोस्तों 19 मार्च से लेकर 21 मार्च 2022 में ये स्पोर्ट दोस्तों होस्ट किया जाएगा, जो कि Qatar यूनिवर्सिटी की तरफ से की जाएगी। फिर Qatar की जो अगली अपडेट आ रही है, जो Qatar के अलखोर अल थकीरा म्यूनसिपलिटी है, उसने दोस्तों एक टेक्निकल वर्कशॉप का लॉन्च किया है, जो कि इस वर्कशॉप का नाम है mangrove forest at Al Khor city. इसमें दोस्तों Qatar के हर लोग वहाँ यहाँ पे शामिल हो सकते हैं और इस पार्टिसिपेट में शामिल हो सकते हैं। इसकी दो इसकी जो डेलीगेशन सस्टेनेबल है, मतलब अगर कोई भी इस इस अगर इस स्पोर्ट में या इस फॉरेस्ट में शामिल होना चाहते हैं तो आप अपना जो वर्कशॉप है उसे दिखा सकते हैं। अल अलखोर सिटी और मैंग्रोव फॉरेस्ट सिटी इस इस फॉरेस्ट का नाम है। फिर दोस्तों इसमें बहुत से लोग इस पार्टिसिपेट में शामिल होंगे। अपनी जो भी आप आपके अंदर जो कला है उसे आप दिखा सकते हैं कि किस तरह फॉरेस्ट को बचाया जाए। फिर Qatar की जो अगली अपडेट आ रही है, जो Qatar के तालाबत Qatar है उसने एक प्रोग्राम लॉन्च किया है। अगर किसी किसी को वहाँ पे ब्रेस्ट कैंसर होती है तो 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 दोस्तों इस तालाबात Qatar को आप आप डोनेशन दे सकते हैं, ताकि जो भी वहाँ पे मरीज कैंसर के मरीज हैं इस इस इसके तहत वो तालाबात Qatar से हेल्प ले सकते हैं। जो कि दोस्तों कल के दिन सत्तर हज़ार कतरी रियाल का डोनेशन दिया गया है Qatar Qatar कैंसर सोसाइटी को। इसमें दोस्तों बहुत से लोग शामिल हो रहे हैं, अच्छे से अच्छे लोग शामिल हो रहे हैं। अगर आप इसमें डोनेशन देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। अगर कोई भी वहाँ पे कैंसर का मरीज़ है उसकी उसकी मदद से उसकी ट्रीटमेंट की जा सकती है।
फिर Qatar की जो अगली अपडेट आ रही है, वहाँ पे जो Qatar में अभी डिसास्टर आई थी, मतलब वहाँ पे बारिश के कारण बहुत सी चीज़ें नुकसान होने की संभावना थी, वो ख़त्म हो गई है। और Qatar ने जो ये कंफर्म किया है कि वहाँ पे एक कमेटी बनाई जाएगी जो कि हर स्टेट को, हर एरिया पर नज़र रखा जाएगा कि कोई भी डिसास्टर मैनेजमेंट नहीं आए, मतलब वहाँ पे कोई भी अगर कोई भी हलचल होती है या फिर किसी कारण से वहाँ पे कुछ डैमेज होती डैमेज होती है या भूकंप आती है तो उस पर सारा कुछ कंट्रोल किया जा सके और वहाँ के लोगों को कोई नुकसान ना हो सके। इसलिए एक वहाँ पे कमेटी बनाई जा रही है जो कि हर लोगों की मदद की जा सके। इसी तरह आप रोज़ Qatar के बारे में या कोई भी गल्फ़ कंट्री के बारे में जानना चाहते हैं तो अभी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।